जय हिंद दोस्तों, जेल प्रहरी परीक्षा 2020 के अंतर्गत हम जेल प्रहरी परीक्षा 2018 में पूछे गए गणित के प्रश्नों को हम यहाँ पर हल कर रहे थे। तो यह जो वीडियो है यह 2018 में पूछे गए प्रश्नों का ये फोर्थ वीडियो है, चौथा वीडियो है। चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, कीर्ति ने सात वर्ष के लिए 12% वार्षिक ब्याज की दर से दस हजार रुपये की राशि उधार ली। सात वर्ष के अंत में भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात करें। तो हमें यहाँ पे सात वर्ष के बाद अंत में उसने कितनी राशि भुगतान की वह ज्ञात करना है, अर्थात हमें मिश्रधन ज्ञात करना है। तो चूंकि हम जानते हैं कि मिश्रधन जो होता है वो क्या होता है, मूलधन धन ब्याज, मूलधन धन ब्याज। यदि हम मूलधन जो हमारा क्या है दस हजार रुपये, इसमें यदि हम ब्याज को प्लस कर दें तो हमें पता चल जाएगा कि उसने सात वर्ष के पश्चात कितनी राशि भुगतान की। चूंकि हम जानते हैं जो साधारण ब्याज ब्याज होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ। तो हम यहाँ देख लेते हैं कि दस हजार की राशि है, इसने बारह प्रतिशत वार्षिक मूलधन गुणित दर हो गया गुणित समय बटे सौ। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ से दो शून्य कैंसिल हो जाएंगे, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी कम चौरासी, आठ हजार चार सौ। तो ये हमें ब्याज मिल गया। यदि हम इस आठ हज़ार चार सौ को दस हज़ार में प्लस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, मिश्रधन मिल जाएगा। तो यहाँ यदि हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अठारह हज़ार चार सौ। तो हम देख लेते हैं ऑप्शन कहीं अठारह हज़ार चार सौ है, तो पहला ही ऑप्शन है अठारह हज़ार चार सौ, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा प्रश्न है यहाँ पर तेरह दशमलव आठ दो चार का घनमूल ज्ञात कीजिए। घनमूल, घनमूल ज्ञात करना है तो हम यहाँ देखते हैं जो नंबर है हमारा तेरह दशमलव आठ दो चार। यदि यहाँ पर हम नंबर देखें तो सबसे पहले तो हमें घनमूल देखना है, अर्थात हम किसके जोड़े बनाते हैं, तीन तीन के यहाँ पे जोड़ा बनाते हैं। तो यहाँ पे जो इसको हम देख लेते हैं कि इसका जो इकाई का अंक है चार, और हम ऐसा घन देखते हैं जिसके इकाई के अंक में चार आता है। यदि हम दो की बात करें तो दो का घन जो होता है दो दूनी चार दूनी आठ होता है। तीन का यदि हम देखें तो तीन का नौ तिया सत्ताईस होता है। चार की यदि बात करें चार चौको सोलह चौको चौंसठ, मतलब चार का जो घन है इसमें इकाई का अंक क्या आता है, चार आता है। और ऐसा कोई भी पाँच का यदि हम देखें तो लास्ट में पाँच आएगा। छः का यदि घन देखें तो दो सौ सोलह छः ही आता है। सात का यदि हम देखें तो तीन सौ तैंतालीस तीन आता है। आठ का यदि देखें पाँच सौ बारह दो आता है।
नौ का यदि हम देखें नौ ही आएगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इस जो चार होगा, चार का जो घन होगा उसके इकाई के अंक में क्या आएगा, चार आएगा। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा चार होगा तो चार तो आएगा, लेकिन अब हमने इन तीन को छोड़ दिया क्योंकि घन मूल जब हम निकालते हैं तो हम तीन का जोड़ा निकाल देते हैं। जैसे वर्ग में हम दो देखते हैं, ऐसे घन में हम चार तीन को छोड़ देंगे। अब हम इस तेरह को देखते हैं कि तेरह जो है किसी के घन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे हमने देखा कि दो का घन क्या होता है, आठ होता है, तीन का क्या होता है, सत्ताईस होता है। तो तीन का तो ये तेरह से ज़्यादा हो गया सत्ताईस, तो हम लेंगे कि ये जो होगा वो दो के करीब होगा। तो इस तरीके से ये दशमलव लगा था तो दो दशमलव चार, तो इसका जो घनमूल आएगा वो क्या आ जाएगा, दो दशमलव चार होगा, और ऑप्शन में भी हमें दिया गया है। चलिए हम दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर प्रश्न है श्रेणी चार सात दस तेरह अप टू का नौवां पद ज्ञात करना है हमें। यहाँ पे ये जो श्रेणी है, यदि हम इस श्रेणी को देखें तो यह एक समांतर श्रेणी है। कैसी है? समांतर श्रेणी। क्योंकि यदि हम क्रमागत दो पदों का यदि हम अंतर निकालें तो वो हमेशा समान आता है। जैसे कि सात में से यदि हम चार घटाएंगे तो तीन आएगा, दस में से यदि हम सात घटाएंगे तो भी तीन आएगा, तेरह में से दस घटाएंगे तो भी तीन आएगा। अर्थात यहाँ पे जो डी है, सार्वांतर कहते हैं जिसे हम, वह कितना है, तीन है। चूंकि और यदि हम यहाँ पहले पद की बात करें, प्रथम पद जो होता है ए कहलाता है, वो कितना है, चार है। और यहाँ पे हमें निकालना क्या है, नौवां पद, तो हमें ए नाइन या टी नाइन हमें ज्ञात करना है, किसी भी तरीके से व्यक्त कर सकते हैं। तो यह एक समांतर श्रेणी होता है। तो जब हमें किसी भी पद ज्ञात करना होता है टी एन या ए एन, मतलब हमें एन व पद का सूत्र जो होता है वो होता है A plus N minus one into D. तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, कौन सा पद निकालना है, नौवां पद निकालना, मतलब ए नाइन निकालना है। ए नाइन तो ए तो आएगा ही, प्लस नाइन, नाइन में से ये वन माइनस हो जाएगा क्योंकि एन का मान नाइन है, तो क्या बचेगा एट डी। तो यहाँ से हमें ए नाइन का मान क्या मिलेगा, ए प्लस एट डी। अब इसमें हम यदि वैल्यू रख दें तो ए का मान कितना है, चार, एट डी, डी का मान कितना है तीन, क्योंकि सार्वांतर, डी क्या कहलाता है, सार्वांतर कहलाता है, तो डी का मान तीन है तो आठ थ्री चौबीस, और चौबीस और चार कितना हो जाएगा अट्ठाईस। तो इस तरीके से हमें अट्ठाईस आंसर मिल जाएगा जो ऑप्शन फोर्थ में हमें दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक संख्या सबसे बड़ी है? तो हमें दिए गए ऑप्शनों में बताना है कि कौन सी संख्या सबसे बड़ी है, तो ये तो देख के ही बता सकते हैं। तो बड़ी बतलाने के लिए हम सबसे पहले जो इसका हजार वाला अंक है उसको हम देखते हैं। यहाँ पे हजार पे क्या है, दो, सब में दो है। फिर यहाँ देख लें हम, उसके बाद सैकड़ा वाला अंक देख लें तो तीन है, यहाँ चार है, यहाँ तीन है, यहाँ पे चार है, तो चार वाले हम देख लेते हैं कि ये दो और चार ऑप्शन, बाकी तो ये छोटे हो जाएंगे क्योंकि बड़ी बतलाना है संख्या। अब हम देख लेते हैं ढाई वाला अंक, तो दहाई वाले अंक में यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे तीन है, तो हम कह सकते हैं ये जो होगी वो क्या होगी, सबसे बड़ी संख्या होगी, सबसे बड़ी संख्या। तो हम इस तरीके से देख सकते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन था। अगले प्रश्न को हम देखते हैं। यहाँ पर प्रश्न है, यदि नौ श्रमिक एक दीवार को 28 दिन में बना सकते हैं, कितने दिन में, 28 में, तो समान कार्य को 21 घंटों में करने के लिए कितने श्रमों की आवश्यकता पड़ेगी या आवश्यकता होगी। तो इसके लिए एक सूत्र होता है कि जो एम डी एच का फॉर्मूला होता है, M D H M one D one H one बराबर M two D two H two. इसका मतलब ये होता है एम वन मतलब मैन, डी मतलब day, H means hour, M मतलब मैन, डी मतलब डे, एच मीन्स अवर। तो कितने आदमी, कितने दिन, कितने घंटा, यदि ये होता है तो हम इसका प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे है कि नौ श्रमिक जो हैं एक दीवार को 28 दिन में बना सकते हैं। यहाँ पे दो की बात की गई है, एम वन और डी वन की। तो नौ श्रमिक 28 दिन में बना सकते हैं। तो इसी काम को कितने दिन में करना है और श्रमों की संख्या बतलानी है, तो श्रमिक जो हैं एम टू हमें ज्ञात करना है, लेकिन यहाँ पे डी जो घंटे घंटे हैं मतलब अवर दिया है हमें कितने घंटे, 21 घंटे में हमें इसको करना है। तो यहाँ से एम टू निकालना है तो इसका 21 का पक्षांतर हो जाएगा, तो एक गुणा में है तो डिवाइड में आ जाएगा। यहाँ से हम सात से काट सकते हैं, सात को अट्ठाईस, सात चौको अट्ठाईस, सात तिया इक्कीस, तीन त्रिका नौ। तो इस तरीके से चार तिरी बारह, बारह हमारा आंसर आ जाएगा। तो हम यहाँ देख लेते हैं कि फोर्थ ऑप्शन जो है उसमें बारह दिया गया है। प्रश्न है दो दशमलव पाँच मीटर गुणित एक मीटर परिमाण वाला एक दरवाजा, यहाँ पे एक दरवाजा जो है उसकी जो माप दी गई है दो दशमलव पाँच मीटर गुणित एक मीटर, मतलब लंबाई और चौड़ाई दी गई है। इसी तरीके से वन पॉइंट फाइव मीटर गुणित एक मीटर परिमाण वाली दो खिड़कियां, और इतने परिमाण वाली कितनी दो खिड़कियां हैं। फ्रेम सात मीटर गुणित छः मीटर परिमाण वाली एक दीवार पर लगाई गई हैं, और टोटल जो दीवार है हम लिखते जाते हैं और दीवार वाली परिमाण पर लगाई जाती है। दीवार को पेंट करने के लिए कुल श्रम लागत ज्ञात करें। यदि दीवार में एक मीटर वर्ग की पेंटिंग के लिए श्रम लागत चार रुपये है, एक मीटर वर्ग की यदि श्रम लागत जो दी गई है वो पेंटिंग की वो कितनी दी गई है, चार रुपये हमें दी गई है। तो सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं कि हमें दिया क्या है। जो दरवाजा है, दरवाजा दरवाजा की यदि हम बात करें वो कितना है, दो दशमलव पाँच गुणित एक। यदि हम इसका क्या निकाल लें, क्षेत्रफल निकाल लें, तो हम इसका क्षेत्रफल यदि निकालेंगे तो क्या जाएगा, एक का गुणा हो जाएगा टू पॉइंट फाइव मीटर। इसी तरीके से यदि हम किसकी निकाल लें, खिड़कियां दी गई हैं, खिड़की, खिड़कियों की यदि हम बात करें तो क्या दिया गया है, 1.5 गुणित एक, लेकिन ये कितनी खिड़कियां हैं, ये तो एक की है, लेकिन ये दो खिड़कियां, इसलिए हम इसमें दो का गुणा कर देंगे। तो 1.5 डेढ़ का गुणा एक से होगा तो 1.5 डेढ़ ही आ जाएगा और डेढ़ दूनी ये तीन मीटर हो जाएगा। तो हमें दरवाज़ा और खिड़कियों का क्षेत्रफल ज्ञात हो गया। यदि हम इनको जोड़ लें कि एक जो दीवार है इस पे दरवाज़ा लगा हुआ है और दो खिड़कियां लगी हुई हैं, तो हम इनका क्षेत्रफल को टोटल कर लें कि कितना जो दरवाज़ा और खिड़कियां हैं वो कितना स्पेस ले रही हैं। तो हम इनको यदि जोड़ें तो तीन दो पाँच, पाँच दशमलव पाँच मीटर की जगह जो है वो किसने घेर ली एक दीवार में, दरवाज़ा और खिड़कियों ने। यदि हम दीवार की बात करें तो दीवार जो है सात मीटर गुणे छः मीटर परिमाण, मतलब दीवार का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, जो दीवार है उसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, सात और छः दिया है तो छः सात बयालीस, बयालीस मीटर। यदि हम दीवार टोटल जो क्षेत्रफल है दीवार का वो बयालीस मीटर है और हमें पता है कि दरवाज़ा और खिड़कियां कितना है, पाँच दशमलव पाँच मीटर की है जगह उन्होंने घेर रखी है, दरवाजे और खिड़कियों ने कितनी जगह घेर रखी है, पाँच दशमलव पाँच। यदि हम इस बयालीस में से इस पाँच दशमलव पाँच को घटा दें तो हमें क्या मिल जाएगा, वो स्थान मिल जाएगा जिसमें हम क्या करेंगे, पेंटिंग करेंगे। तो हम ज्ञात करते हैं, तो हम यहाँ देखते हैं कि कुल पेंटिंग के लिए स्थान, कुल पेंटिंग के लिए स्थान क्या आ जाएगा, यदि हम बयालीस में से पाँच दशमलव पाँच को घटा दें तो क्या बचेगा, छत्तीस दशमलव पाँच, छत्तीस दशमलव पाँच मिल जाएगा। अब यदि हम छत्तीस दशमलव पाँच जो है इतने में हमें क्या करना है, पेंटिंग करना, और एक मीटर की पेंटिंग की लागत कितनी है, चार रुपये, तो इसमें चार का गुणा हो जाएगा एक सौ छियालीस रुपये। मतलब हमें इतनी जो पेंटिंग है, दीवार कितना ही बची थी हमारी छत्तीस दशमलव पाँच, इसकी यदि हम पेंटिंग करेंगे तो हमें एक सौ छियालीस रुपये की लागत लगेगी। चलिए हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ प्रश्न है, दिए गए समीकरण में x का मान हमें ज्ञात करना है। हमें दिया है सात धन चार एक्स बटे ऋण तीन एक्स धन नौ बराबर पाँच बटे बीस। यदि हम इसका पक्षांतर कर दें, पक्षांतर जब होगा तो आपस में क्या होता है, इनमें तिर्यक गुणा हो जाएगा। करते हैं हम तो बीस का गुणा किस में हो जाएगा, सात धन चार एक्स में, बराबर पाँच का गुणा किस में हो जाएगा, माइनस तीन एक्स धन नौ में। तो हम इनका गुणा करते हैं तो बीस सत्ते एक सौ चालीस धन चार दूनी आठ अस्सी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह ऋण पंद्रह एक्स नौ पना पैंतालीस। यदि हम यहाँ पर देखें पंद्रह एक्स का हम पक्षांतर कर लें तो अस्सी और पंद्रह जुड़ जाएंगे तो कितना हो जाएगा, पंचानवे एक्स, और यहाँ यदि पैंतालीस है और यदि हम 140 का पक्षांतर करेंगे तो कैस में आ जाएगा, ऋण में आ जाएंगे। पैंतालीस यदि घटेंगे तो कितना बचेगा, पंचानवे ही बचेगा। तो यहाँ से यदि x की वैल्यू निकालेंगे तो x बराबर क्या आ जाएगा, ऋण एक। तो x का मान ऋण एक जो है ऑप्शन एक में हमें दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर प्रश्न है एक हज़ार अड़सठ गुणित चार सौ छियासी गुणित नौ सौ अट्ठाईस का वर्ग हमें दिया गया है टोटल का। एक संख्या होगी, एक संख्या होगी जो खालिस्तान अंक पर समाप्त होती है। यदि कोई संख्या किसी अंक पर समाप्त होती है अर्थात वो क्या है, यूनिट प्लेस है, इकाई का अंक है, अर्थात हमें इस संख्या का क्या निकालना है, इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो हम यहाँ देख लेते हैं कि जो दस सौ अड़सठ गुणित चार सौ छियासी गुणित नौ सौ अट्ठाईस है, यदि हमें इकाई का अंक बतलाना है, यदि हम इनके इकाई के अंकों का आपस में गुणा कर लें, क्या कर लें, इकाई के अंकों का गुणा कर लें, कर लेते हैं तो आठ छः अड़तालीस, यहाँ पे क्या आ गया आठ छः अड़तालीस, तो हमें चार से कोई मतलब नहीं, आठ से मतलब है। अब आठ का गुणा आठ से कर देंगे तो आठ अठिया चौंसठ, यहाँ पे चौंसठ आया तो हमें छः से कोई मतलब नहीं, हमें चार से मतलब है। हमें मतलब इन संख्याओं का इकाई का अंक क्या मिल जाएगा, चार। अब लेकिन चार का क्या लगा हुआ है, वर्ग लगा हुआ है, तो हम इसका वर्ग करेंगे तो चार चौको सोलह, तो हमें एक से मतलब नहीं, इकाई में क्या आ गया हमारा छः। तो इस तरीके से हमारा जो इकाई का अंक होगा वो क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। प्रश्न है पंद्रह के ऊपर तीन की घात भागित पाँच के ऊपर तीन की घात के ऊपर दो की घात, तो इसको हमें हल करना है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि पंद्रह के ऊपर क्या दिया है, तीन की घात भागित पाँच के ऊपर क्या दिया है, तीन की घात, और पूरे के ऊपर हमें दो की घात दी है। यहाँ पंद्रह और पाँच है और इन दोनों के ऊपर तीन की घात लगी हुई है, तो क्या हम ऐसा लिख सकते हैं कि पंद्रह के ऊपर तीन, पंद्रह बटे पाँच के ऊपर तीन की घात गुणित दो की घात लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये घातें जो हैं इन दोनों पर समान है, तो इसके ऊपर समान और यहाँ पे दो की घात है। जब कोष्टक के ऊपर घातें लगती जाती हैं तो उनका आपस में गुणा हो जाता है, तो यहाँ तीनों दो का गुणा हो जाएगा। इसको हम काट लेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, मतलब यहाँ से हमें क्या मिल गया कि तीन के ऊपर तीन दूनी छः की घात। अब यदि हम तीन को छः बार गुणा करेंगे, तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन, इस तरीके से यदि हम छः बार इसका गुणा करेंगे आएगा हमारा सात सौ उनतीस, तो हमें ऑप्शन जो तीसरा है वो हमें मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ प्रश्न है माइनस तीन बटे सात, माइनस पाँच बटे सात, माइनस आठ बटे नौ एवं आठ बटे नौ को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो यहाँ पे आता है आरोही। आरोही मतलब होता है आरोही, आरोही का मतलब होता है कि जब हम छोटी संख्याओं से लेकर बड़ी संख्याओं की ओर जाते हैं तो वो आरोही क्रम कहलाता है। अर्थात आरोही क्रम को हम बढ़ता क्रम भी कह सकते हैं कि बढ़ते क्रम में लिखना आरोही क्रम कहलाता है। तो यहाँ पर दिया गया है ऋण तीन बटे सात और यहाँ दिया गया है पाँच बटे ऋण पाँच बटे सात, ऋण आठ बटे नौ और आठ बटे नौ। यदि हम इनको डिवाइड करें तो भाग तो जाएगा नहीं, तो दशमलव रखेंगे हम, और सात या इक्कीस, सात चौको अट्ठाईस, मतलब दशमलव चार के समथिंग रहेगा लगभग। यदि हम इसको देखें तो क्या हो जाएगा, दशमलव रखेंगे, सात सतैया उनचास, दशमलव सात आ जाएगा। यदि हम इसको देखें दशमलव नौ आठ बहत्तर, नौ नौ इक्यासी ज़्यादा हो जाएगा, नौ आठ बहत्तर आ जाएगा, इसका भी दशमलव आठ आएगा। तो यहाँ पर हम आसानी से देख सकते हैं कि जो संख्या आठ बटे नौ है ये सबसे बड़ी है, ठीक है। इसके बाद यदि हम देखें तो फर्स्ट नंबर पे हमारी क्या आ गई, आठ बटे नौ। इसी तरीके से यदि हम दूसरी संख्या को देखें तो यहाँ पे तीनों क्या हैं, ऋणात्मक संख्याएं हैं। यहाँ पर ऋण का चिन्ह लगने के कारण जो छोटी संख्या है वो क्या हो जाती है, बड़ी बन जाती है। तो यहाँ ऋण जो दशमलव चार है यह क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, तो ये दूसरे नंबर पे आ जाएगी हमारी संख्या। और यहाँ पर देखें ऋण शून्य दशमलव सात, तो ये तीसरे नंबर पे आ जाएगी, और चौथे नंबर पे क्या आ जाएगी हमारी, ऋण आठ बटे नौ। तो इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, आठ बटे नौ बड़ा हो जाएगा, किससे बड़ा होगा आठ बटे नौ, ऋण तीन बटे सात से। ऋण तीन बटे सात किससे बड़ा होगा, ऋण पांच बटे सात से, और ऋण पांच बटे सात किससे बड़ा होगा, ऋण आठ बटे नौ से। तो हम इसको ऑप्शन को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमें जो थर्ड ऑप्शन है वो मिल रहा है, क्योंकि आठ बटे नौ, ऋण तीन बटे सात, ऋण पांच बटे सात, ऋण आठ बटे नौ। तो हमारा थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।